धनु राशि वाले जातक, मुर्गे की माँ कब तक खैर मनाएगी? एक दिन यह घटना होनी ही थी। 28 अप्रैल 2023, अगले 24 घंटों में महासंकट हो जाइएगा सावधान। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel dhanu Ki Duniya में। धनु राशि वाले जातकों के लिए अगले 24 घंटे यानी कि 28 अप्रैल का दिन कैसा रहेगा, ये इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे। ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल है, कैसे परिवर्तन हुए हैं, इसका असर आपको क्या देखने को मिलेगा, इन सारी बातों के बारे में चर्चा करेंगे, जानेंगे हम लोग। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, भाई बंधुओं से, मित्रों से, माताओं से, बहनों से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं धनुराशि वाले जातकों के लिए 28 अप्रैल का दिन क्या परिवर्तन, क्या बदलाव लेकर आ रहा है। दोस्तों, आज के दिन जातकों के लिए काफ़ी व्यस्तता भरा रहने वाला है। आप अपने व्यवसाय को लेकर कुछ ऐसी योजनाएं बनाएंगे जिससे भविष्य में आपको लाभ होगा। आज आप कोई ऐसा काम करेंगे जिससे आपका आत्मसम्मान बढ़ेगा और आपको काफ़ी फायदा होगा। आपके परिवार का कोई सदस्य आपको कोई शुभ समाचार दे सकता है जिससे आपका जीवन खिल जाएगा। बिजनेस में लोगों के प्रति आपका नज़रिया आज काफ़ी बदला बदला सा दिखेगा। आज आपके कारोबार में तेजी रहने से परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। दोस्तों, आज के दिन जो है भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आज का दिन आपके लिए तरक्की वाला साबित हो सकता है। आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। धन कमाने की दिशा में किया गया काम भी आज बहुत फायदेमंद रहेगा। कारोबार को जो है, कारोबारियों को आज उनका पड़ाव मिल सकता है। धन की प्राप्ति हो सकती है। आज व्यवसाय के क्षेत्र में आपको नए सहयोगी मिल सकते हैं जो आपको सफलता दिलाएंगे। आज आपके राजनीतिक क्षेत्र में वृद्धि होती हुई नजर आ रही है जिसकी सराहना की जाएगी। जीवन साथी के जो है सलाह आपके कारोबार को आगे बढ़ाने में आपकी काफ़ी मदद करेगा अगर उस पर आप ध्यान देते हैं तो। आज का दिन काफ़ी भागदौड़ भी करना पड़ेगा, थोड़ा सा थोड़ा सा भागदौड़ भी करना पड़ेगा, काफ़ी भागदौड़ करना पड़ेगा, परंतु परेशानी तो रहेगी पर लाभ भी मिलेगा। व्यापार के सिलसिले से यात्रा पर जाना पड़ सकता है जिसमें आपको सफलता की प्राप्ति होगी। आप अपने बच्चों में किसी काम को, बच्चे के किसी काम से खुश हो जाएंगे, खुश रहेंगे आज के दिन। यदि आपका कोई मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा है तो आज वो पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज परिवार के सभी सदस्यों के साथ आपके संबंध बढ़िया रहेंगे, अच्छे रहेंगे। शाम को आप अपने पार्टनर के साथ कहीं डिनर पे जा सकते हैं जिससे आपको खुशी मिलेगी, प्रसन्नता अनुभव आप करेंगे, खुशी का माहौल रहेगा। आज के दिन जो है अपने अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की सलाह दीजिए और खुद भी रखिए। घर में, परिवार में सबको बोलिए कि अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। स्वास्थ्य का ख्याल रखेंगे तो उनके लिए लाभकारी रहेगा, फायदेमंद रहेगा। और अपना भी स्वास्थ्य का ख्याल आप रखिए। अधिक भाग दौड़ के कारण आपकी सेहत में गिरावट आ सकती है, इसलिए इसको लेकर भी सावधानी रखिएगा। खान पान पे परहेज रखिएगा। आप कुछ पारिवारिक मुद्दों पर अपने माता पिता से सलाह लेंगे, जिससे आपका तनाव कम होगा। संतान के भविष्य को लेकर आप चिंतित रह सकते हैं। विद्यार्थियों को आज अपने वरिष्ठों के सहयोग की आवश्यकता पड़ेगी। आपके कुछ खर्चे अधिक होंगे जो आपको अपनी इच्छा के विरुद्ध भी करने पड़ सकते हैं। कुछ ऐसे खर्चे आएंगे आज के दिन, आपकी इच्छा तो नहीं होगी खर्च करने की, परंतु इच्छा के विरुद्ध आपको खर्च करने पड़ सकते हैं। भगवान जी की पूजा करिए, गणेश जी के शरण में जाइए, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी। आज के दिन आपके परिवार में सुख समृद्धि लेकर आएगा। शाम का समय आप अपने परिवार के छोटे सदस्यों के साथ खेलकूद में भी बिता सकते हैं। आज आपके घर में किसी मेहमान का आगमन हो सकता है। व्यापार में आज आपको अपने सहकर्मियों का सहयोग की आवश्यकता पड़ेगी। सच्ची लगन के किए गए कामों को उसको अवश्य सफलता मिलेगी। नौकरी और व्यापार में आज आपको अपने गुस्से पर काबू रखना होगा और वाणी में मधुरता लानी होगी, तभी आपके जो है अपने कामों में सफलता मिलने के चांसेस हैं। आज भाग्य का साथ मिलेगा, आपका मन जो है दान पुण्य के कामों में लगेगा। समाज में आपके कामों का सम्मान होगा, भाई बहनों के सहयोग और सानिध्य प्राप्त होगा। नौकरी से जुड़े लोगों के लिए आज प्रमोशन के योग बन रहे हैं। व्यापार में आज कोई नई डील फाइनल हो सकती है। आज आप जो है कोई संपत्ति खरीदने की योजना बना रहे थे तो उसको लेकर चल और अचल पहलुओं की अच्छी तरह जांच पड़ताल कर लें, नहीं तो आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो आज का दिन अच्छा बीतने वाला है आपका। आप अपने जीवन साथी से अपने दिल की बात कहेंगे। आज आप अपने पिता की सलाह से संतान से जुड़ा कोई फैसला भी लेंगे जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। अधिकारी क्षेत्र में आपको तारीफ सुनने को मिल सकता है। नौकरी और व्यवसाय के क्षेत्र में आय के नए साधन बनेंगे। आज आपको अपने भाइयों से कुछ पैसे उधार लेने पड़ सकते हैं। आज आप अपने जीवन साथी के लिए कोई तोहफा खरीद सकते हैं। शाम के समय आप अपने दोस्तों के साथ पिकनिक पे कहीं जा सकते हैं। दोस्तों, आज हर काम में सावधानी रखने की सलाह दी जाती है। हर एक काम सावधानी के साथ करें।
विरोधी आपके खिलाफ काम करेंगे। आपके परिवार के कुछ जो है समृद्धि आएगी और कुछ साधनों में वृद्धि होगी। नौकरी पेशा लोगों को आज अपने प्रोजेक्ट में सफलता मिलेगी। किसी किसी विशेषज्ञ की सलाह से आप कारोबार में आगे ले जाएंगे, कारोबार को आगे ले जाने में कामयाब रहेंगे। आज आप अपने भाइयों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित रहेंगे। अगर कोई परेशानी हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह ले लीजिएगा, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। भाग्य आज साथ देगा कई मामलों में आपका। आज अचानक आपको बड़ी यात्रा, माफ़ कीजिएगा, बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और भविष्य की चिंता कम होगी। संतान के भविष्य को लेकर आज जो है आप कोई कठिन फैसला ले सकते हैं। आज आपको नौकरी में वाद विवाद की स्थिति से बचना होगा, अन्यथा यह विवाद कानूनी हो सकता है। आज आपको मातृपक्ष से भी धन लाभ होने की संभावनाएं बन रही हैं। आज का दिन व्यस्तता भरा रहेगा, किस फिर भी आप अपने जीवन साथी के लिए समय निकाल पाने में कामयाब रहेंगे, जिससे आपके चेहरे पर प्रसन्नता का भाव दिखाई देगा। आज दोपहर तक आपको अपने सभी रुके हुए कामों को पूरा करना होगा, अन्यथा वह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। आज आपको ससुराल पक्ष से सम्मान मिल सकता है। आज कार्य क्षेत्र में सभी आपसे प्रसन्न भी रहेंगे, खुश भी रहेंगे। आज के दिन भाग्य की दृष्टि से उत्तम रहेगा। अगर आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते थे तो उसके लिए दिन अच्छा है, भाग्य का पूरा सहयोग मिलेगा। आज आपको संतान की ओर से कोई शुभ समाचार मिलेगा और मित्रों से कोई उपहार मिल सकता है। आज अपने माता-पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित रह सकते हैं, इसलिए उसका विशेष ध्यान रखें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा, उनका ख्याल रखें। व्यवसाय के लिए की गई यात्रा आपके लिए लाभदायक रहेगी। छात्रों की परीक्षा की तैयारी के लिए आसपास के स्थानों की यात्रा भी आप कर सकते हैं। यात्रा भी मंगलमय रहेगा, आपके पक्ष में रहेगा, हितकारी रहेगा। कुल मिला के देखें तो आज का दिन अच्छा है। आज आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आज जो है आपके घर में विवाह योग्य सदस्य के शादी का प्रस्ताव भी आ सकता है। शाम का यह समय आपके परिजनों के साथ कहीं घूमने फिरने में व्यतीत होगा, कहीं परिजनों के साथ, परिवार वालों के साथ घूमने जा सकते हैं। सामाजिक और धार्मिक कामों में आज आपकी रुचि बढ़ती हुई नजर आ रही है। परिवार में आज कोई मांगलिक आयोजन हो सकता है। बिजनेस के लिए आपके भाई की सलाह अवश्य ले लीजिएगा। यात्रा माफ कीजिएगा, छात्रों को पढ़ाई में अपने शिक्षकों का पूर्ण सहयोग मिलने वाला है। भाग्य का लगभग लगभग देखें तो सेवेंटी टू एटी परसेंट आपको साथ मिलने वाला है। भाग्य किस्मत का आपका साथ देगा। बीस परसेंट ही ऐसे मामले होंगे जो थोड़ा सा परेशानी देंगे। शत्रुओं से सावधान रहिएगा, आपके जो पुराने शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। नौकरी में कार्यरत लोगों को आज कुछ नई अधिकार मिलेंगे जिसका उन्हें गलत फ़ायदा नहीं उठाना है। और संतान के विवाह के यदि कोई बाधा आ रही है तो वह भी आज दूर होती हुई दिखाई दे रही है। बैंकिंग क्षेत्र में कार्यरत लोग बचत की योजना पर पूरा ध्यान देंगे। आप बड़े सदस्यों से बातचीत करते समय बहुत ही सावधानी भी आज बरतेंगे। तो दोस्तों यही था आज का आपका राशिफल। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। आज का दिन मंगलमय बीते, शुभ बीते, अच्छे बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।